नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चांदनी और आप देख रहे हैं next9 bhojpuriya. स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम ट्रेंडिंग भोजपुरी में। बता दें आपको कि इन दिनों bhojpuri industry में तमाम तरह की फिल्में, गाने और एल्बम बनाए जा रहे हैं और ऐसे में लोगों की नजरें भी इन खास फिल्मों, गानों और एल्बम पर है। और अगर बात करें bhojpuri industry की तो bhojpuri industry हमेशा से ही अपने दर्शकों के लिए, अपने फैंस के लिए कुछ ना कुछ नया लेकर आती रहती है, चाहे वो किसी त्योहार का मौका हो या फिर किसी फंक्शन का। और जब बात हो 26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस की, तो बता दें आपको कि इस, इस दिन के लिए, इस खास दिन के लिए भी आपके सुपरस्टार्स, आपके फेवरेट सिंगर्स भी काफी ज्यादा मेहनत करते हैं और एक के बाद एक नई फिल्में, नए गाने और नए एल्बम लेकर आते हैं। तो बा-, दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि दो जो है 26 जनवरी के खास मौके पर आज के दिन काफी ज्यादा देखा जा रहा है कि जो एक्टर एक्ट्रेसेस हैं कुछ ना कुछ खास करने की कोशिश कर रहे हैं और साथ ही साथ नई फिल्में, नई कहानी और नए एल्बम लेकर आ रहे हैं। और साथ ही साथ bhojpuri industry में इन दिनों तमाम तरह की खबरें निकल कर आती रहती हैं जो कि दर्शक बड़े ही चाव से देखते हैं और उन पर बड़ी बारीकी से नजरें बनाए रखते हैं। तो दोस्तों, आज के इस खास प्रोग्राम में मैं आप सभी के सामने वही सारी की सारी खबरें लेकर आई हूं जो कि bhojpuri industry से जुड़ी हुई हैं और साथ ही साथ ट्रेंड में है। जी हाँ, ट्रेंडिंग में चल रही हैं और साथ ही इन खबरों पर लोगों की बड़ी ही बारीकी से नजरें बनी हुई हैं। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि इन दिनों bhojpuri industry में तमाम तरह की ऐसी फिल्में बनाई जा रही हैं जिसका या तो कहानी अलग है या फिर वो स्टार कास्ट है जो कि सबसे ज्यादा चाहे जाते हैं, सबसे ज्यादा चहेते हैं। और साथ ही साथ इन फिल्मों की जो कहानी है कुछ ज्यादा ही दमदार है। और साथ ही पहली जो जैसे कि पहले bhojpuri industry की जो फिल्में हुआ करती थी वो अपने आप में काफी खा, मतलब खास तो हमेशा से ही होती थी, लेकिन उसका सिर्फ मकसद होता था लोगों को एंटरटेन करना। लेकिन आज की फिल्मों को लेकर कहा जाता है कि जो फिल्में हैं कुछ ना कुछ मैसेज देती हैं लोगों को और लोग उसे देखते हैं, सुनते हैं और जानते हैं। तो चलिए दोस्तों, फटाफट नजर डालते हैं पहली खबर पर जो कि bhojpuri industry की खबर है और काफी ट्रेंड में बनी हुई है, और वो है हाल ही में पवन सिंह का एक एल्बम रिलीज हुआ है जिसके बोल हैं हमार देशवा महान। जी हाँ, हमार देशवा महान पवन सिंह का एक एल्बम आया है जो कि काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है और इस एल्बम को लोग देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं। और इस एल्बम में क्या कुछ खास है वो सारा का सारा हम आपको बताएंगे इस खास रिपोर्ट में। लेकिन बता दें आपको कि इन दिनों पवन सिंह अपने फिल्म क्रैक फाइटर की शूटिंग में बिजी हैं और साथ ही साथ हमेशा ही वो अपने फैंस के लिए कुछ ना कुछ नया एल्बम या फिर नया स्टेज शो लेकर आते रहते हैं। तो चलिए फटाफट नजर डालते हैं इस खास खबर पर और देखते हैं कि क्या कुछ खास है उनके इस खास एल्बम में।
इन दिनों भोजपुरी के पावर स्टार पवन सिंह अपनी कई बातों को लेकर चर्चे में रहते हैं और साथ ही साथ अगर बात करें पवन सिंह के फिल्मों और एल्बम की तो बता दें आपको कि वो हमेशा से ही अपनी फिल्मों और एल्बम को लेकर काफ़ी चर्चे में रहते हैं और जब मौका है 26 जनवरी का यानी कि गणतंत्र दिवस का, तो इस मौके पर भला पवन कैसे पीछे रह जाते। उन्होंने हाल ही में एक एल्बम रिलीज किया जिसका नाम है हमार देशवा महान। जी हाँ, हमार देशवा महान को पवन सिंह ने गाया है और साथ ही साथ इस एल्बम को काफ़ी ज़्यादा देखा और सुना जा रहा है और साथ ही साथ ये एल्बम काफ़ी सारी तारीफें भी लूट रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन दिनों Pawan Singh film crack fighter की शूटिंग में बिजी हैं और साथ ही साथ आज के दिन उनकी फिल्म मैंने उनको सजन चुन लिया का ट्रेलर रिलीज होने वाला है। हालांकि अभी तक रिलीज नहीं हुआ है, लेकिन आज जल्द ही ये रिलीज हो जाएगा और ये देखना भी काफ़ी मज़ेदार होगा कि उनकी आने वाली ये जो फिल्म है कितने कमाई कर पाती है भोजपुरिया बॉक्स ऑफिस पर। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि किस तरह से पवन सिंह का ये एल्बम काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है, जो कि पवन सिंह की मधुर आवाज में है और साथ ही साथ जो इसमें जो लाइंस यूज की गई हैं वो कहीं ना कहीं लोगों को एक भावुक कर देने वाली हैं। लोग उसे काफी पसंद कर रहे हैं, देख रहे हैं, सुन रहे हैं और जान रहे हैं। वहीं अगर दूसरी खबर की बात की जाए तो दूसरी खबर है भोजपुरी के मेगा स्टार कहे जाने वाले एक्टर रवि किशन से जुड़ा हुआ। जी हां, बता दें आपको कि रवि किशन इन दिनों भोजपुरी फिल्मों से ज्यादा हिंदी, कन्नड़, तमिल, बंगाली, मराठी लगभग भारत की सभी इंडस्ट्रीज में काम करते हुए नजर आ रहे हैं और इन दिनों वो अपनी एक नई वेब सीरीज मरजावा की शूटिंग में बिजी हैं और साथ ही साथ इस शूटिंग प्लेस से उनकी कुछ फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं, जिसमें पवन, जिसमें कि रवि किशन है वो काफी ज्यादा दमदार अवतार में पुलिस की वर्दी पहने हुए नजर आ रहे हैं। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि अब एक बार फिर से रवि किशन, जहां कुछ टाइम पहले उन्हें वो बहुत ही कम पॉपुलैरिटी में थे, लेकिन एक बार फिर से उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है और वो मेगा स्टार के अवार्ड से भी नवाजे गए हैं और साथ ही साथ वो और भी कई ऐसे काम करते हुए नजर आते हैं जो कि उनके दर्शकों को, उनके फैंस को काफी पसंद आता है। तो चलिए नजर डालते हैं इस खास पोस्ट पर और देखते हैं कि क्या कुछ खास है रवि किशन के इस लुक में और इस खास वेब सीरीज में।
इन दिनों भोजपुरी के मेगा स्टार रवि किशन अपनी कई बातों को लेकर चर्चे में रहते हैं और साथ ही साथ वो इन दिनों bhojpuri industry के लगभग ज़्यादातर फिल्मों में काफ़ी ज़्यादा एक्शन और ज़बरदस्त डायलॉग बोलते हुए नजर आते हैं। बता दें आपको कि हाल ही में सोशल मीडिया पर उनकी एक फ़ोटो वायरल हो रही है जिसमें वो पुलिस की वर्दी पहने नजर आ रहे हैं और साथ ही साथ आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ये जो फोटो है उनके आने वाली वेब सीरीज मरजावा के सेट की है, जिसमें रवि किशन का ये दमदार लुक देखने को मिल रहा है। वहीं बात करें उनके फिल्मों और वेब सीरीज की तो बता दें आपको, हाल ही में उन्होंने एक कन्नड़ फिल्म द्रोणा की शूटिंग खत्म करी और हाल ही में उनकी वेब सीरीज रंगबाज भी काफी ज्यादा चली और इन दिनों वो वेब सीरीज मरजावा की शूटिंग में बिजी हैं, जहां से उनकी कुछ फोटोज वायरल हो रही हैं। नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
तो दोस्तों, आप लोगों ने देखा कि किस तरह से रवि किशन इन दिनों एक के बाद एक नई वेब सीरीज कर रहे हैं, जहां इससे पहले उन्होंने रंगबाज किया था, जिसे लोगों ने काफी ज्यादा पसंद किया। इस वेब सीरीज की कहानी काफी ज्यादा पसंद की गई। तो वहीं अब इनका नए इनके नई वेब सीरीज की शूटिंग चल रही है, जिसका नाम है मरजावा। और इससे पहले वो एक कन्नड़ फिल-, फिल्म द्रोणा की शूटिंग भी करके आ चुके हैं और साथ ही साथ इन दिनों उनके पास साउथ इंडस्ट्री की तमाम तरह की फिल्मों के प्रोजेक्ट्स हैं और साथ ही साथ कई सारे ऑफर्स उन्हें एक के बाद एक मिलते जा रहे हैं। बात करें उनके अवार्ड्स की तो बता दें आपको कि वो इन दिनों अपने कई सारे अवार्ड्स से भी, अ, के लिए भी जाने जाते हैं। हाल ही में उन्हें मेगा स्टार के अवार्ड से भी नवाजा गया था। अगर तीसरी खबर की तरफ नजर डालें तो तीसरी खबर भी इसी तरह की कुछ खास है। बता दें आपको कि जहां 25 जनवरी के खास मौके पर शुरू हुआ हीरो वर्दी वाला का, अ, फर्स्ट एपिसोड, तो वहीं ये एपिसोड लोगों को खासा पसंद आ रहे हैं और साथ ही साथ लोग इसकी काफी तारीफ कर रहे हैं, तारीफ करते ही नहीं थक रहे। और अभी हाल ही में nirahua की एक नई फिल्म जिसका नाम है शेर हिंदुस्तान, उसका टीजर हो चुका है रिलीज। जी हाँ, टीजर रिलीज हो चुका है शेर हिंदुस्तान का, जिसमें nirahua काफी दमदार अवतार में, काफी एक्शन अवतार में दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए नजर डालते हैं उनके इस खास टीजर में और देखते हैं कि क्या कुछ है खास इस पर और क्या कुछ होने वाला है इस फिल्म में। इस टीजर को देख के लोग क्या कुछ अंदाजा लगा रहे हैं, तो चलिए देखते हैं इस खास रिपोर्ट में कि इस टीजर में क्या कुछ है खास।
26 जनवरी यानी गणतंत्र दिवस के खास मौके पर भोजपुरी के सितारे कहां से पीछे रह जाएं और हाल ही में सोशल मीडिया पर एक नई फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया गया है। जी हां, वो नई फिल्म है शेर हिंदुस्तान, जिसमें भोजपुरी के जुबली स्टार कहे जाने वाले एक्टर dinesh lal yadav nirahua का जबरदस्त अंदाज देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ ये जो पोस्टर है और साथ ही जैसा कि आप जानते हैं कि इस फिल्म का पोस्टर काफी टाइम पहले ही रिलीज कर दिया गया था, लेकिन अब इस फिल्म का टीजर रिलीज कर दिया गया है जो कि लोगों को खासा पसंद आ रहा है। और साथ ही साथ इस टीजर में dinesh lal yadav nirahua काफी रौद्र अवतार में नजर आ रहे हैं। अगर कहा जाए तो काफी एक्शन अवतार में दिखाई दे रहे हैं। और साथ ही साथ फिल्म की कहानी को लेकर ये कहा जा रहा है कि फिल्म किसी देशभक्ति कहानी पर आधारित है। वहीं अगर बात करें इस फिल्म की तो अब ये देखना भी काफी ज्यादा मजेदार होने वाला है कि ये फिल्म भोजपुरिया दर्शकों को कितनी पसंद आती है और साथ ही साथ भोजपुरिया पर्दे पर यह फिल्म कितनी कमाई कर पाती है।
नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया से चांदनी की रिपोर्ट।
तो दोस्तों आप लोगों ने देखा कि जो टीजर है शेर हिंदुस्तान का वो लोगों को खासा पसंद आ रहा है और लोग इसकी जमकर तारीफ भी कर रहे हैं। तो दोस्तों आज के इस खास प्रोग्राम में सिर्फ इतना ही, लेकिन अगले प्रोग्राम में फिर होगी मुलाकात कुछ ऐसी ही खास खबरों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया।